Good morning dear students, I am your Hindi teacher from Smart Indian Model School. बच्चों, आज हम चैप्टर ट्वेल्व के question answers and book exercises करने वाले हैं। आपका चैप्टर ट्वेल्व है सतरंगी परियाँ, जो आपने कल वीडियो में पढ़ा था। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर के नए शब्द। सबसे पहले नया शब्द है टक्कर। टक्कर मीन्स दो चीज़ों का आपस में मिलना। नंबर टू है झूम। नंबर थ्री है किरणों। नंबर फोर है इंद्रधनुष एंड नंबर फाइव है चक्कर। उसके बाद आपको मैं बता चुकी हूँ कविता की आठ लाइनें लिखनी है। फिर है एक शब्द में उत्तर दो। सैर कौन कर रहे थे? बादल। परियाँ कौन कौन से रंग की थीं? नीली, हरी, नारंगी। परियों ने अपनी फ्रॉक कहाँ सुखा दी? एक तार पर। इंद्रधनुष के रंगों के नाम लिखने हैं। तो आप सबको पता होंगे लाल, नारंगी, पीला, हरा, इंडिगो, नीला और बैंगनी। तो बच्चों ये हैं इस चैप्टर के एक शब्द में उत्तर दो, जो आपको अपनी कॉपी में नोट करने हैं और उनको याद भी करना है। उसके बाद में अब हम बुक की एक्सरसाइज करते हैं। बुक में जो एक्सरसाइजेज आपको करनी है बच्चों वो ये हैं। सबसे पहले पहली एक्सरसाइज है सही शब्द चुनकर खाली स्थान भरो। आपको ऑप्शन दिए गए हैं, उसमें से सही आंसर चुनना है। तो यहाँ है आंसू, सेकंड में है उदास और थर्ड में है साथ। उसके बाद में एक्सरसाइज थ्री, शब्दों को सही क्रम में लगाकर कविता की पंक्तियाँ लिखो। दिए पोछ परियों ने आंसू, आपको इसको सही क्रम में लगाना है। ऐसे ही चले वे गए झूम कर झूम, तो है आंसर झूम झूम कर चले गए वो। नेक्स्ट है दोनों खुश बादल हो गए, खुश हो गए दोनों बादल। नेक्स्ट सब हो गई बंद हलचल, बंद हो गई सब हलचल। उसके बाद है समान अर्थ वाले शब्द लिखो, जैसे बादल का है मेघ, और आपको आगे करना है सूरज, सूरज का समान अर्थ हो गया सूर्य। नेक्स्ट है वर्षा यानी कि बारिश, और नेक्स्ट है जमीन मीन्स धरती। तो ये हैं समान अर्थ वाले शब्द। उसके बाद में एक जैसी आवाज़ वाले शब्द लिखने हैं जिनकी बोलते समय आवाज़ एक सी हो, जैसे चक्कर टक्कर, खास आस, नीली पीली, सुख सॉरी दुख, दुख का सुख। ये है।